नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 48 इयर्स है। अब देखते हैं इस हाथ में आने वाले समय में जो इन्होंने जी, जीवन में जो संघर्ष किया होगा, पर आने वाले समय में इनके पास भरपूर पैसे बचने वाले हैं। भरपूर पैसे भी कमाएंगे और अच्छा खासा अपने जीवन स्तर को बहुत ज़्यादा ऊपर लेकर जाएंगे। इस तरह के संकेत इनके जीवन में दिख रहे हैं। अब वो कैसे क्या है वो देखते हैं हम। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी धनुषाकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है, बहुत मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। हाँ, इनमें एक माइनस पॉइंट जरूर होता है। दो दिन अगर बिजनेस ना चले तो ये जीवन भर का सोचना चालू कर देते हैं। इनमें ये एक माइनस पॉइंट होता है। जैसे बरसात गिर गई, दो दिन ज़्यादा बरसात आ गई, ना चला बिजनेस, जैसे अभी कोरोना का प्रॉब्लम है, तो ये पूरे जीवन का सोचना चालू कर देंगे, अब मेरा क्या होगा, कैसा होगा, बिजनेस ही नहीं है, अब आगे होगा कि नहीं होगा। इस तरह की सोच ऐसे चौड़े पाँव वालों की होती है, पर मेहनती भरपूर होते हैं। शादी ब्याह में भी अगर जो काम बैठे-बैठे होना चाहिए, अगर घर में शादी है और किसी को सौंप दिया काम, तो भी ये खुद जाकर मेहनत करेंगे। इस तरह की मानसिकता के लोग रहते हैं। मेहनत किए बिना इनको चैन नहीं पड़ता। फर्स्ट फैलेंज काफ़ी अच्छा है, नुकीला है, कार्य के प्रति जिद होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे और मांसल भी है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। अब ये दो उंगलियां चिपक के रह रही है, तो ऐसे लोगों को अपनी संपत्ति का प्रदर्शन करना भी अच्छा नहीं लगता। ये भी एक माइनस पॉइंट होता है। उसे माइनस या प्लस नहीं गिन सकते, हर एक का व्यक्तिगत वो है। यहाँ पर देखें तो जुपिटर की उंगली थोड़ी सी बड़ी नजर आ रही है, तो थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम भी रहता है। छोटी छोटी बातों में हर्ट हो जाना, ये इनका माइनस पॉइंट होता है। इसे रोग समझना और जब भी इस तरह का प्रॉब्लम आए तो निगलेक्ट करने की आदत रखना। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट रहता है। अब इनका इंक लगा हुआ पाम है हमारे पास, उस पर चलते।
जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतनी बड़ी बुध रेखा हो, इसे बुध रेखा तो नहीं गिन सकते, पर इस पर्वत पर अगर रेखा हो तो बुढ़ापे में अच्छी खासी समृद्धि आती है। और यहाँ पर थोड़ा सा पार्ट उभार है। अब ये फोटो के कारण है या है, अगर ये उभार होगा तो कहीं ना कहीं नाम के प्रति इनको जिज्ञासा ज़्यादा रहती है। छोटा कभी कहाँ करे तो नाम होना चाहिए, ऐसी भावना रहती है। हाँ, बहुत ज़्यादा बुध पर्वत दबा हुआ भी नहीं है और बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं है, पर बिजनेस सेंस अच्छा खासा होगा इनमें। और ये अगर स्क्वायर साइन बनती होगी तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं रक्षा का काम करती है, यानी कहीं पर भी प्रॉब्लम आया तो कोई ना कोई रक्षा करने वाला मिलता है। यहाँ पर एक लूप बन रहा है, ये लूप ऑफ ह्यूमर इसे कहते हैं। बहुत खुलकर तो नहीं है पर है जरूर। तो ऐसे लोगों के जो बोली होती है वो हास्य वाली होती है, यानी लोगों को हंसाना, इनके बिना पिकनिक पर कोई ना जाए, इस तरह की मानसिकता होती है। लोगों को अच्छा लगता है इनकी बातें सुनना। यहाँ पर छोटी सी यश साइन भी बन रही है, तो जीवन में यश भी प्राप्त होगा। अब कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है, इनके यहाँ पर भी fish sign बढ़िया। अगर ये ना होती तो इनकी जिस तरह की धन रेखा है, जीवन दूभर हो जाता। मैं आगे धन रेखा पर आऊँगा तब बताऊँगा। ये देखिए, इस साइन के कारण इनके जीवन में पैसा आता रहा, हाँ, पर आगे चलकर एक अच्छी धन रेखा बन रही है, वो इनको काफ़ी अच्छी ग्रोथ देगी। एक और fish sign है इनके हाथ में, उस पर भी हम गौर करते हैं, वो यहाँ पर है। और जितनी ये पतली साइन उतना ज़्यादा बेनिफिट। तो पैसा तो इनके जीवन में आता होगा, पर जिस तरह की धन रेखा है, बहुत ज़्यादा खर्चीला, यानी खर्च का पैमाना भी ज़्यादा रहता होगा, पर जितनी बुद्धि प्रतिभा उतना नहीं कमा पाए होंगे। मैं वो धन रेखा पर आऊँगा तब बताऊंगा, पर आगे चलकर कमाएंगे उसमें कोई दो राय नहीं। यहाँ पर दो विद्या रेखा बनी है, तो ऐसे लोगों को बेसिक नॉलेज तो अच्छा खासा होता है, पर बेसिक नॉलेज के कारण लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं, पर इनको अपने बेसिक नॉलेज पर घमंड भी रहता है। ये भी एक माइनस पॉइंट पाया जाता है।
अब ये लाइन यहाँ से जाकर ऐसे जा रही है। ये लाइन का मतलब है हमारी जो कैपेसिटी होती है उससे बड़े-बड़े लोग ज़्यादा संपर्क में आते हैं, यानी हमारी कैपेसिटी से भी बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं इस लाइन के कारण। और ये लाइन भी कहीं ना कहीं हमें उच्च स्थान पर पहुंचाती जरूर है। मैं इस लाइन को बहुत महत्व देता हूँ। ज़्यादातर सफल व्यक्तियों के हाथों में इस तरह की लाइन पाई जाती है। फिट लाइन पर आऊँगा तब इसका जिक्र करूँगा। बुढ़ापे में काफ़ी अच्छी फिट लाइन है। इनका जुपिटर माउंट बहुत ख़राब है। ये पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं देने वाला जुपिटर माउंट है। हाँ, सांसारिक समस्याओं से तभी निपटारा मिलता है जब बचपन में जोर से सर पे लगाओ तो ही निपटारा मिलता है, नहीं तो दोनों समस्याएं रहती है। ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। ये लाइन रहती है तो ये कंटिन्यू प्रोग्रेस तो दिखाती है, पर कहीं भी बुरा समय भी आए तो व्यक्ति टिका रहता है। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। एक लाइन, दो लाइन व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये चार चीज़ें हंड्रेड परसेंट देती है ये लाइन। और ये जो स्क्वायर बन रहा है ये व्यक्ति को बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और छत्तीस साल में व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित रहेगी इनकी। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, तो इस तरह का बाहरी मंगल हो तो व्यक्ति बहुत हिम्मती होता है। जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है, उसे लगता है जैसे इनको तो मैं सालों से जानता हूँ। इस तरह की फीलिंग व्यक्ति को आती है। इनका चंद्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है। विदेश से संबंध आएगा ही किसी भी तरह, चाहे घूमने जाओ, बिजनेस के थ्रू जाओ, किसी न किसी या संतान कोई चला जाए विदेश में, आता जरूर है। और बहुत अच्छे परचेसर होते हैं, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति एकदम रिफाइंड होती है। और सबसे अच्छा गुण होता है अच्छी परचेसिंग पावर। हाँ, fish sign है और इनका मनी ट्रायंगल है नहीं, बहुत छोटा सा है, और fish sign वालों को न भी बने तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब शुक्र भी काफ़ी अच्छे, इनके माउंट सारे अच्छे हैं, केवल एक जुपिटर को छोड़कर। जब शुक्र आपका अच्छा होता है तो आदमी अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, लग्जरी लाइफ का शौक होता है, उसे पूरा भी करता है। अब इनकी हृदय रेखा और माइंड लाइन मिक्स चल रही है और सेकेंडरी माइंड लाइन भी है। ये जब इस तरह से होती है तो ये एक तरह की सिमियन लाइन है।
इसकी भी खूबियाँ मैं बताता हूँ। ये जब सिमियन लाइन होती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं हमारा जो वर्क होता है उसको बहुत ज़्यादा महत्व देता है, काम को, वर्क को बहुत ज़्यादा महत्व देता है, परिवार को इतना नहीं देता। इनमें चार दिन भी अगर जगह लो कि ये काम करना है, जेब में अगर पचास हज़ार और पचास लाख की फैक्ट्री डालनी है तो ये लोग डाल देंगे। इतने जुनूनी होते हैं वर्क के प्रति, पर ये परिवार को नहीं समझ पाते और इनको परिवार नहीं समझ पाता। दोनों वाइसे वर्षा चलता है, इनका परिवार में इतना ध्यान नहीं रहता। अब इसके बीच में देखिए, यहाँ पर प्रेशर पॉइंट बना हुआ है, तो ये जो पीरियड गया होगा अप टू थर्टी या ट्वेंटी नाइन के आसपास से लेकर फोर्टी थ्री फोर्टी फोर तक का ये प्रेशर में ही गया होगा, या उससे एक, एक दो साल और ज़्यादा पकड़ लो। और इसके बाद भी ये प्रेशर लाइन तो बनी हुई है, ये अप टू यहाँ तक बनी हुई है लगभग सिक्सटी के आसपास तक। तो जीवन में थोड़ा सा प्रेशर तो रहेगा ही, क्योंकि पैरेलल लाइन जब चलती है तो ये प्रेशर देती है। व्यक्तिगत जीवन इतना उत्तम तरीके से नहीं जी पाता, झंझटे भरा जीवन रहता है, आपाधापी लगी रहती है। और उसके बाद काफ़ी अच्छी हृदय रेखा चल रही है। तो ये सीमियन लाइन वाला पाम है। अब इसके सामने दूसरा एडवांटेज मैं बताता हूँ। ये जब ये लाइन, अब ये यहाँ से शुरुआत हुई तो ये पीरियड होगा लगभग थर्टी टू थर्टी थ्री के आसपास से से लेकर यहाँ तक ये डबल माइंड लाइन है। तो ये भी प्रोग्रेस देती है। ये लगभग लाइन है फिफ्टी एट तक। ये काफ़ी टैलेंटेड बन जाते हैं जब डबल माइंड लाइन आती है तो एक साथ चार चार पाँच पाँच काम कर सकते हैं, मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति बनता है। और ये भी हमें भाग्य में सहायता देती है, क्योंकि टैलेंट होगा तो व्यक्ति के पास पैसा भी आता है, जैसा उसका साइन, जैसे उसकी धन रेखा, पर कहीं ना कहीं फर्क तो पड़ता ही है। अब इनके जीवन रेखा पर चले, इनके जीवन में एक 21 के आसपास राहु रेखा ने काटा, उसके बाद 23 के आसपास राहु रेखा ने काटा और इस लाइन ने इनकी शादी कराई। ये 27 के आसपास इनके जीवन में सेनाई बजी। फिर एक राहु रेखा ने काटा और इसी पीरियड के आसपास अगर ये लाइन यहाँ से टच होती होगी तो शादी के पहले या शादी के आसपास कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हुई होगी। और ये लाइन अगर शादी की होगी तो ये लाइन ने राहु रेखा का काम किया होगा, यानी 28 के आसपास राहु रेखा ने काम किया होगा। उसके बाद थर्टी थ्री के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, तो कोई ना कोई रुकावट आई होगी। और थर्टी फोर के आसपास यात्रा भी की होगी इन्होंने। फिर उसके बाद थर्टी सिक्स के आसपास एक राहु रेखा ने काटा और इसी पीरियड के आसपास एक ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई सफलता भी जीवन में मिली होगी। उसके बाद फोर्टी के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा है, इसने कोई ना कोई प्रॉब्लम लाया होगा। एक फोर्टी फोर के आसपास ऑफशूट है, इसने कोई ना कोई सफलता दिलाई होगी। और वर्तमान में एक छोटी सी राहु रेखा ने काटा है, जो इनको कोई ना कोई टेंस दे रही होगी। और ये लाइन अगर यहाँ से निकलती होगी तो यहाँ पर भी कोई ना कोई दो साल पहले कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी, या ये लाइन यहाँ से निकलती होगी तो ऑफशूट के आसपास हुई होगी। और उसके बाद कोई राहु रेखा इनके हाथ में है ही नहीं, तो कोई टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। ये पीछे, बहुत पीछे की उम्र में ऑफशूट है, ये लगभग होगा फोर्टी फोर और सात बीस साल के बाद, यानी लगभग सिक्सटी फोर के आसपास ये ऑफशूट है। ये कोई भारी सफलता इनको दिलाएगा, एक दो साल प्लस माइनस। और ये यात्रा रेखा है। अब कई लोगों को यहाँ पर डाउट होता है कि ये एक केतु पर फिश बनी हुई है, पर फिश के लिए कहीं ना कहीं कंप्लीट चाहिए। ये यहाँ पर ओपन लग रही है, हाँ, और यहाँ पर ये जो केतु की फिश है, अगर ये बन भी जाती है तो ये केवल यूट्यूब पर पैसा देती है, जीवन में पैसा नहीं देती। हाँ, इसका जीवन में एक फ़ायदा ये होता है कि हमारे जो संतान होते हैं उसमें से कोई ना कोई संतान विदेश में पढ़ने जाता है और फिर विदेश में आना जाना लगा रहता है। ये एक यहाँ पर fish sign होती है तो हाँ, यूट्यूब पर इस, इस साइन के कारण पैसा मिलता है क्योंकि व्यू ज़्यादा मिलते हैं। और बाकी जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है, काफ़ी अच्छा जीवन रहेगा शारीरिक रूप से। अब इनकी धन रेखा को देखें तो यहाँ पर भी कट लगते रहे, ये एक दो तीन, यानी ट्वेंटी नाइन से लेकर थर्टी सिक्स तक कंटिन्यू कट लगे, कोई ना कोई खर्च इनको आया ही होगा। और मल्टीपल इनकम ऑलवेज रही होगी, कम या ज़्यादा। अब ये जो लाइन है, मैं इस पर मैं बाद में आऊँगा, ये जो लाइन है यहाँ से स्ट्रांग हो रही है, यानी एज ऑफ 52 या 51 के आसपास से, या 52 के आसपास गिन लो, plus minus one, one year, यहाँ से इनके जीवन में एकदम पैसा आना चालू हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लेवल में। और उसका कारण क्या, वो भी मैं बताता हूँ। ये देखिए, ये 36 या 37 का कट है, एक कट एज ऑफ सीधा कट है तो ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। ये लगभग 53 के आसपास है या 52 के आसपास है। अब इनकी जो धन रेखा है उस पर चलते हैं। lucky sign थी तो पैसा आया इनके पास, पर इस धन रेखा में कोई दम ही नहीं था। यहाँ पर था थोड़ा सा, तो यहाँ पर दो बहुत सारी रेखाओं ने कट किया था। फिर 36 के बाद कोई बदलाव आया होगा इनके जीवन में और ये रेखा ने एक दो साल अच्छा पैसा दिया होगा। फिर यहाँ से लेकर ये अप टू एंड तक ये रेखा दमदार है ही नहीं, इस रेखा में दम नहीं है। अगर ऐसे लोगों के हाथ में fish sign ना हो तो मुश्किल से दस हज़ार बीस हज़ार कमा पाते, इससे ज़्यादा नहीं, और वो भी बीस तारीख के आसपास खलास हो जाता। पर एक साइन आ जाती है, उसमें काम हो जाता है। अब ये यहाँ से इनकी धन रेखा काफ़ी सुंदर बन रही है और ये पीरियड लगभग होगा इनके जीवन का 52 के आसपास का। यहाँ से जो ग्रोथ चालू होगी इनके जीवन की बहुत ज़्यादा अप टू एंड तक, बुढ़ापे तक, ये धन रेखा है बहुत पैसा देगी इनको, क्योंकि इनके हाथ में lucky sign ऑलरेडी अवेलेबल है। अब इस तरह की धन रेखा में इनके पास कमाने की ताकत भरपूर रहती है, पर ये वो लेवल का ग्रोथ नहीं ले पाते जो इनको मिलना चाहिए। पर यहाँ से ये जो रेखा है ये भरपूर ग्रोथ देगी, भरपूर। हाँ, सुबह से लेके रात तक काम करना पड़ेगा बस, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं, पैसा भरपूर आएगा। तो जितना संघर्ष करना था कर लिया, अब आगे चलकर आपको बल्ले बल्ले दो तीन साल का और इंतजार करना है या चार साल का, उसके बाद जीवन बहुत ज़्यादा उत्तम बनेगा। हाँ, उसके पहले भी ये रेखा स्टार्ट हो रही है, पर ये रेखा मजबूत बन रही है। ये देखो, ये रेखा है ऑलरेडी, पर इस पीरियड से ये मजबूत बन रही है। पर ये जो बिजनेस होगा ये तो ग्रोथ नहीं देता होगा आपको। इस रेखा ने आपको थोड़ा कुछ पैसा दिया होगा, पर ये यहाँ से तो मजबूत बन रही है। और ये पीरियड होगा लगभग, हो सकता है ये मेरे गिनने में गलती हो, पचास भी हो सकता है या बावन से भी हो सकता है, क्योंकि आपकी सिमियन लाइन वाला पाम है तो एग्जैक्ट एज निकालने में कहीं ना कहीं थोड़ी सी तकलीफ आ रही है मुझे। पर आने वाला समय आपके लिए काफ़ी उत्तम है, उसमें कोई दो राय नहीं, खूब पैसा कमाओगे आप। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।